हेलो फ्रेंट्स वागत आप सभी का मेरे चैनल पे एक बार फिर से फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ सेयर करूँगी फुल बाजू की कुर्ति की कटिंग और स्टेचिंग दोनुँ तो सबसे पहले हम लंबाई ले लेते हैं तो लंबाई हमें 22 इंची त्यार चाहिए तो हम दो इंची एक्स्ट्रा रखेंगे तो चोईस इंची हम यहां से लेंगे और चोईस इंची पर हम निशान लगा कि यहां पर इस तरह से लाइन डो कर लेंगे क्योंकि डेट इंची हम निचे चाहिए मार्जिन के लिए और आदा इंची हमारा सिलाई में उपर जाएगा तो टोटली हम दो इंची एक्स्ट्रा लेंगे और फिर लेते हैं हम यहां से शोल्डर तो शोल्डर हम लेंगे साथ इंची यदि आप कोलर का बना रहे हो तो आठ इंची ले लिजिएगा और यहां से हम लेंगे आरमोर लेंगे साड़े छे इंची आप कोलर का बना रहे हो तो साथ इंची ले लिजिएगा और यहां से हम लेंगे साड़े चोधा इंची इस तरह से कमर का निशान लगाए साड़ी चोधा पर और हिप का लगाए हमने 20 सिंची पर सभी निशानों को हम इस तरह से बढ़ा लेंगे इस तरह से सभी निशानों को बढ़ा लेंगे और अपनी तरह हमने बंद वाग रखाया है कपड़े का और अब लेते हैं चेस्ट का फोर्थ वाग, तो चेस्ट हमारी 40 इंची है, 40 इंची हमारी तयार है, तो हमें 11 इंची पर निशान लगाना है, और 1 इंची अक्स्ट्रा सिलाई के लिए, और कमर हमारी 35 इंची है, तो यहां से हमें 9 इंची लेना है, और 2 इंची अक्स्ट्रा क्यूंकि यहां पर एक इंच के टक्स डलेगी और हिप हमें लेना है 45 इंची तो हमने यहां पर से लिया है 11 इंची और एक इंच एक्स्टा रखाए और यहां से भी हमने सिधा इस तरह से से शेपते देना है और निचे से भी हमें इस तरह से से शेपते देना है अब यहां पर हमने 10 इंची भार निकालते हुए इस तरह से सिधी लेंड रोगने है और हारमॉल का शेपते देना है गोलाई में इस तरह से यहाँ पे 1.5 इंची या पूनी 2 इंची का गय पाना चीए और गला ले रहे हैं हम 3 इंची और यहाँ से भी 3 इंची और लंबाई में साड़े 4 इंची ले रहें क्योंकि 4 इंची हमें तयार चीए अब हम इसको कट कर लेते हैं गले को भी कट कर लेंगे और थोड़ा सा यहां से डाउन करेंगे, अब हम काटेंगे फ्रेंट भाग, तो फ्रेंट भाग को इसलिए हमें अपने तरफ खुला रखाएं, और बैक पार्ट को इस तरह उपर रख देना है, अच्छे से शेट करके, और यहां से आदा इंची एक क्योंकि आगे की तरफ हमारी एक टक्स दलेगी और यहां से हमें एक इंची एक्ष्टा रखना है, क्योंकि आगे की जो टक्स है वो बड़ी डलेगी और पिछे की थोड़ी सी छोटी डलेगी, आगे की टक्स है वो दो इंच की डलेगी, तो यहां से हम एक इंची कि अब multi सब्सक्राइब कर fragrance को आंदर करते हैं तो यहां से हम आरडुमाइल का शेप्ति देए तो हमने यहां पर इस तरह से एक इंची अंदर करते यहां पर इस तरह सेप्ति हैं अब हम गला लेंगे तो गला हम 6 इंच का रखेंगे तो यहां से साड़े 6 इंची लिए और इस तरह से शैपटे देनी है अब हम इसको cut कर लेंगे अब हम आगे की प्लेट्स का निशान लगाएंगे तो यहां से हमने लिया है दस इंची और यह प्लेट्स आएगी हमारे यहां पर हम साड़े चार इंची पर इस तरह से लगाएंगे साड़े चार पर हम इस तरह से निशान लगा लेंगे और यहां से हमें डाई इंची छोड़ते हुए यह प्लेट डालनी है इस तरह से और यहां से दो इंची छोड़ते हुए यह साड़े वाली प्लेट डालनी है और उपर से साड़े पांच या छे इंची ले लीजिएगा और यह प्लेट सम सवा तीन इंची तक इस तरह से डालेंगे और यहां पर सिधा निशान लगा लेंगे ताकि प्लेट से अमरी सिधी डले निशान है उनको हम गहरा कर लेंगे यहां से थोड़ा सा कट करेंगे ताकि यहां से गले की तरफ हमारा है वो अच्छे से से शेट हो जाए यहां पर हम इस तरह से सीधी लायन ट्रो करेंगे यह हम प्लेट डालेंगे आठंची के यह शाड़ी 8 तक भी डाल सकते हो यहीं आपको पेट बहार निकला है तो यह प्लेट का बनाना चाह रहे हो तो नीचे तक यह प्लेट डाल सकते हो आप पूरी बड़ी तो यह प्लेट इस तरह से टलेगी आप बड़ी नीचे तक भी डाल सकते हो लेकिनि उसमें आपको साइड में है वह अक्स्ट्रा रखना पड़ेगा एक इंची आगे तक निशान हो हम नीचे उठा लेंगे अब हम बाजू निकालेंगे आदा इंची हम छोडते होए बाजू निकालेंगे अब हम यहाप प्लेट्स के निशान भी लगा लेते हैं तो उपर से मैंने यह प्लेट्स 11 इंची पे लिए इस तरह से और नीचे से लिए हमने 8 इंच तक साइड़े 8 इंच आठ इंच तक और यह भी हम साइड़े 4 पे लगाएंगे इस तरह से और बीच का इससा लेके हम इस तरह से आधा अधा इंची पे हम दोनों साइड से प्लेट्स लगा लेंगे अभी हम निकालेंगे बाजू तो बाजू का कपड़ा हमें इस तरह से रखना है जो कनार है उसको हमें इस तरह से तिर्षा रखना है ताकि हमारी बाजू में खिचाव ना आए इस तरह से हमें कपड़ा रखना है एक साइड से तिर्षा यह देख लीजी जो कम कपड़ा है है आज रखेंगे और ज्यादा कपड़ा है वह पिछे की साइट रखेंगे जहां से शूल्डर चूडेंगे रोते ब這樣的 ważne करने मोल movements सितесलिक इस हाँ से हमें 3 इंची डांशेन आinea और इस तरह से देख़ोगा रिल्ग 一ो इसेल्न तो कि निसान लगा तो आगे की तरफ पूर्ण एक इंची की शेव देदेंगे नापके देख लेते हैं कितना होता है और अब लेते हैं लंबाई तो लंबाई हम लेंगे यहां से हमें 21 इंची और दो इंची का आगे बोडर आ जाएगा और इस तरह से हम यहां पर सिलाई लगाएंगे जो हमने मार्जिन किया है इसके उपर सिलाई आएगी तो यह हमारे बाज्यू कटकी और यह पूरा बलाउस कटके तियार हो गया चिरो अब सिलाई करते हैं तो हमने जो निशान बनाएं इसी तरह इसी निशानों पर हमें यहां आप से शिलाई लगाने हैं यहां से थोड़ा सा गोल कर देना है इस तरह से रावन और इनी निशानों पर हमें प्लेट्स डालने है तो फ़रे प्लेट्स डाल लेते हैं इस तरह से हम पकड़ेंगे और बीच से इस तरह से हम सिलाई पका करते हुए यहाँ पर डबल सिलाई लगाएंगे यह देखिए प्लेट्स यहाँ पर हमने दो इंची का कपड़ा दबाया है और यहाँ पर हम आदा आदा इंची का कपड़ा दबाएंगे दोनों साइड हम एक एक प्लेट्स लगाएंगे तो आदा इंची अंदर दब जाएगा और यह प्लेट्स हम इस तरह से डालेंगे यदि ये बीच वाली प्लेट आपसे इस तरह से नहीं डलती है तो आप नीचे से भी डाल सकते हो उसमें आपको क्या करना होगा कि साइड में है वो एक इंची अक्स्टा ले लीजिएगा कपड़ा बे कपड़े से ज्यादा लेना है साइड से एक इंची नीचे तक तो यह प्लेट से आप नीचे तक डालीजिएगा और पूरी है प्लेट से हम इस तरह से डालेंगे यह देखे इस तरह से प्लेट से वो डलेगी और इस तरह से हमेरा शेट होगा बहुत ही सुन्दर पबन के आया है और यहां पर जिसके टमी निकली होती है तो आराम से फिट हो जाता है ब्लाउच और यहां पर हम आदा देंच की प्लेट डालेंगे जिस तरह से हमें आगे की साइट डालें और यह देखिए पिछे भी हमारी प्लेट से उड़ डाल गई है अब हम यहां से सोल्डर जोइन करते है तो इस तरह से हमें सोल्डर जोइन भी कर लेना है दोनों तरफ अब हम यहां पर आगे हुक और हाई के लिए पट्टी लगाएंगे तो यह दो इंच की मैंने पट्टी लिए और एक साइट के नारी है तो इस तरह से हम उपर रखे और पट्टी लगा देंगे नीचे से पांच इंची छोड़ते होए हम यहां से कट कर देंगे पट्टी को और इसको इस तरह से अंदर दबाते होए सिलाइ लगा देंगे यहां से थोड़ा सा कट करके अंदर शिलाई लगा देंगे थोड़ा सा में अंदर दबा के और एक शिलाई इसके उपर और लगा देंगे अब हमें यहाँ पर हुक वाल पट्टी लगाने हैं जो नीचे की साइड लगती है तो एक साइड इस तरह से सिलाई लगाएंगे और इस पट्टी को हम इस तरह नीचे की तरफ लगा देंगे और एक सिलाई हम कनार की इसके उपर और लगा देंगे और इसके उपर एक सिलाई और लगाएंगे और अब हम साइड वाले सिलाई लगाएंगे क्योंकि बाजु इसके साथ में टेस्ट नहीं करेंगे हम इसको अलग से अटेस्ट करेंगे बाजु को तो यहां से हम इस तरह से पहले हम एक एक इंची अंदर दबाते हुए सिलाई लगाएंगे अब हम यहां से नापेंगे चेस्ट दोनों तरफ हम सिलाई लगाएंगे यहां पर गोलाई में चेस्ट को नाप लेंगे तो यह थोड़ा सा हमारा एक्स्ट्रा है यानि एक इंची एक इंचे हमारी और दबेगी यहां से अब हम कमर भी नाप लेते इस तरह प्रफेक्ट हो जाएगा और कभी आपको लूज करने का होगा तो इस प्लेट को खोली जेगा तो लूज भी हो जाएगा कि अब आपके देखते हैं यहां से तो यह हमारी पूरियार यह और यहां पर हमने थोड़ थोड़ी और लगाई है पाव पाव इंच की यानि एक पेर का मार्जिन देते हुए और फिर हमने यहां से साइड से इस तरह से फोल्ड करना है जहां से हमारा खुला भाग था इस तरह से आप कट लगाता हूं तो आपकी जो कुर्तिया वो उपर की तरफ नहीं की सकती है वरना आपके बार-बार में उपर की तरफ किसकेगी तो इस तरह से आपको कट ज़रूर लगाना है कुर्ति में तो दोनु तरब से हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे अब हमें यह अब भड़ाबर करके नीचे से फोल्ड करना है तो यहाँ पर निशान लगा के और नीचे से यहाँ पर सिलाई लगा देनी है डेल इंचे अंदर फोल्ड करते हुए तो यहां पर हमने निशान लगा कि बराबर नीचे से फोल्ड कर देना है चारू तरब से और यहां से जो सिलाई लगी है उसको कट कर देना है यह देखिए अब हम बाजु जोइन करते हैं तो सबसे पहले हम बाजु को दोनों तरब यह हमने बाज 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 यहाड के दो कपड़े ले लेना है इस तरह से चोकोर में और दोनों को साइट से सिलाई लगा दिए इस तरह से हमें इसको सुल्टा कर लेना है और दोनों तरफ हम इस तरह से कपड़े को फोल्ट करते हुए हमें सिलाई लगाएंगे और 20 में एक कट लगा लेंगे और इसको इस तरह से नीचे रखेंगे और इसके उपपर सिलाई लगाएंगे एक भाग नीचे की तरह रखते हुए हम एक ही से में इस तरह से सिलाई लगा के यहाँ पे दोदू प्लेट लालेंगे और यह प्लेट से हमारी अप्पोजिट डलेगी दो प्लेट हम इस तरह से डालेंगे और शिलाए लगा देंगे और दो प्लेट हम इस तरह से डालेंगे यहाँ पर और यहाँ से हम पकड़ते हुए प्लेट डालेंगे हमारा जो बाजु का कपड़ा हो अक्स्टा नहीं होना हम इस तरह से फोल्ड करते हुए अंदर की तरफ यहां पर हम कोर्नर की सिलाई लगाएंगे एक इस तरह से हम इसको उपर वाले कपड़े को अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे और यहां पर एक सिलाई लगा देंगे कोर्नर के सिलाई लगाएंगे हम पका करते हुए यहाँ पर और एक सिलाई हम इसके पास में और लगा देंगे तो यहाँ पर हम छोटे-छोटे कर्स लगा देंगे ताकि हमें हमारी बाजू पर खिंचाओ ना आए और अब हम यहां पे नाप के thereully की बाजू है वह हमारे कितनी अंदर दबेगी कपड़ा और यहां पे हम् क Bread निशाण लगाएंगे यहां पर 7 इंशान लगाएंगे यह पाजु की Phitting का लेंगे और सीधी करके हम इस तरह से बाजू को सीधा और बलाउच को उल्टा करते हुए हम इसके अंदर बाजू डालके और यहां पर सिलाई से सिलाई मिलाते हुए हम यहाँ पर बाजू सिलाई लगाएंगे आदा इंची का मार्जन देते हुए हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे इस तरह से यहां पर हम हलके हलके हातों से सिलाई लगाएंगे अब हमें यहां से इस तरह से जो अक्ष्टा कपड़ा है उसको एक बार इस तरह से फोल्ड करके फिर दुबार से फोल्ड कर लेना है और नीचे की तरफ दबा देना है और इसी तरह से हमें बाजू का कपड़ा भी एक्स्टा है वो नीचे फोल्ड करके और पिछे की तरफ दबा देना है यानि यह जो फोल्ड वाला कपड़ा वो पिछे की तरफ करना है और एक सिलाई हम इसके उपर और लगा देंगे इस तरह से और दोनों ही बाज़ों हम इस तरह से जोइंट कर लेंगे अब हम यहाँ पर एक कपड़ा लिया है और इसकी उरेब कपड़ा निकालेंगे पट्टी निकालेंगे डेडेडीन्स की और यह हम गले में लगाएंगे यहां पर हमने एक लंबी पटी बना लिया है जो उरेप कपड़े में है और इसी पटी को हम इस तरह से गले में अटेज करेंगे नीचे हमने ब्लाउज रखा इसके उपर हमें यह पटी रख के और यहां पर हमें इस तरह से सिलाई लगा देने हैं एक पेर का मारजिन देते हुए पट्टी को दिरे-दिरे खीजना है और ब्लाउज को हमने लिला झोड़ देना है और इस तरह से हमें एक बार फोल्ड करके और दुबारे से फोल्ड करना है यानि कि यहां पे हम गोलाई वाली पाइपिन बनाएंगे इस तरह से आप देख सकते हो और इसके पास में हमें सिलाई लगाने हैं सिलाई हमारी पाइपिन पे नहीं लगेगी पाइपिन के एक दम पास में लगेगी और निचे से इस तरह से एक बार फोल्ड करके इस तरह से हमें एक एक बार और फोल्ड करके और यहां पे एक गोल पाइपिन बना लेने हैं और यहां पे हम दिरे-दिरे सिलाई लगाएंगे सिलाई में हम जल्द बाजी नहीं करेंगे क्योंकि जल्द बाजी करेंगे तो हमारी मसीन है वो पाइपिन के उपर चड़ जाएगी और पाइपिन बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगेगी तो इस तरह से हम पूरी पाइपिन लगा लेंगे यह सिलाई लगाने के बाद में हमें हाथ का काम नहीं करना पड़ेगा सिर्फ मसीन से ही पाइपिन बन जाएगी और यह देखिए बहुत सुन्दर हमारी गोल वाले पाइपिन बनी है और यह हमारा पूरा ब्लाउस बन के तयार है अब देख लीजिए हमने यहाँ पर बटन भी लगा दिये है और यह हमारी बाजू है प्रेस भी लगा दिये बहुत सुन्दर कुर्टी बन के आई है आप भी इस तरह से गर पर बना सकते हो आसानी से बहुत अच्छी कुर्टी बने है इसके बहुत जादा डिमान थी तो उतिन कुमेंट आ रहे थे कि कुर्टी बताइए तो इस तरह से कुर्टी आप बना सकते हो जो लहंगे पर पैनी जाती है आप यहाँ पर कोलर भी लगा सकते हो और यहां से इस तरह से मैंने कट लगाया, यह कट लगाना ज़रूर ही है क्योंकि यह कट नहीं लगाओ गए तो आपकी कुर्तिय वो उपर की तरफ गिसके की और यह पिछे हमने प्लेट्स डाली है, यह प्लेट्स हमने नीचे तक डाली है आप मैंने पहले बताए, तो उस तरह से पर डाल सकते हो कोई दिक्कत नहीं है और यहां पर मैंने यह देखे, गोला बनाया, गोल और यह पहने के बाद मैं भी बहुत ही अच्छी फिटिंग आई थी इसकी तो आप लोग भी इस तरह से बनाएए इजली कुर्ती गर पे आई होप मेरी यह कुर्ती आपको अच्छी लगी होगी, यह दिया अच्छी लगी है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर जरूर करे